नमस्कार, आप देख रहे हैं pratapgarh blogs यूट्यूब चैनल। हम हैं राम कैलाश यादव। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाला हूं मटर की अगेती बुआई हमें किस महीने से शुरू कर देना चाहिए। और आज के इस वीडियो में आप लोग को दो वैरायटी के बारे में हम बताने वाला हूं। और पहली वैरायटी जो है R ten high yield peas aegis seeds है ये। और जो दूसरी वैरायटी है वो है Karishma A S ten green peas seed. दोनों वैरायटी के बारे में आपको बताया जाएगा इसकी अगेती बुआई किस महीने से शुरू हो जाती है और इसमें फलियों में दाने की संख्या क्या है और अगेती बुआई हमें कब से कब तक कर देना चाहिए, इसके बीज की कीमत क्या है, प्रति एकड़ के हिसाब से अगर हमें बुआई करना है तो इसका जो है बीज मात्रा क्या होगा, सारी चीजें इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। वीडियो को लाइक जरूर करना है। अगर किसान भाइयों हम बात करते हैं सबसे पहले R ten, R ten high yield peas aegis seeds, seeds है। अगर इसमें हम फलियों के दाने की बात करते हैं तो इसमें जो फलियां आती हैं इसमें लगभग 10 से 12 दाना आपको देखने को मिलेगा। 10 से 12 दाना अगेती बुआई कर देते हैं तो काफी बेस्ट रहेगा, काफी बढ़िया रहेगा और अधिक पैदावार इसमें देता है। तो ये आपके लिए अगेती बुआई काफी बढ़िया माना गया है। और इस वैरायटी की पछेती बुआई भी कर सकते हैं, उसका भी हमने वीडियो बनाया है और उस वीडियो को हम इस वीडियो को लास्ट में लगा दूंगा। वो पछेती बुआई के लिए काफी बेस्ट समय कब से कब तक है। अब बात आती है किसान भाई कि इसका जो है कीमत क्या है। तो इस सीड्स की R ten high yield peas जो है इसकी अगर हम कीमत की बात करें तो 530 रुपया प्रति किलो के हिसाब से आपको मार्केट में उपलब्ध है, आप ले सकते हैं। अगर हम एक एकड़ खेत में इस मटर की बुआई करना चाहते हैं तो इसमें बीज मात्रा कितना लगेगा। अगर हम R ten high yield pea peas इसका अगर हम बात करते हैं कि एक एकड़ में बीज मात्रा कितना लगेगा तो लगभग 40 केजी आप जो है बीज मात्रा दे सकते हैं। और जो दूसरी वैरायटी आती है हमारी, दूसरी वैरायटी है Karishma A S ten. Karishma A S ten एक काफी बढ़िया और बेस्ट वैरायटी मानी गई है, ग्रीन पी सीड्स। इसमें अगर हम किसान भाइयों बात करते हैं फलियां के दाने की, इसमें अगर एक फली लग जाती है इसमें दाने कितने होंगे तो इसमें लगभग दाने की संख्या 11 से 12 दाने आपको देखने को मिलेंगे। अगर आप अगेती बुआई करते हैं तो 11 से 12 दाना आपको देखने को मिलेगा, जिसमें अधिक से अधिक पैदावार होगा और अधिक से अधिक आप जो है बेनिफिट या मुनाफा कमा सकते हैं। अगर किसान भाई हम बात करते हैं कि इसका जो है बीज मात्रा क्या है, तो इसका भी किसान भाइयों जो बीज मात्रा की अगर हम बात करते हैं तो प्रति एकड़ के हिसाब से अगर आप एक एकड़ खेत में बुआई करना चाहते हैं तो लगभग 40 किलो प्रति एकड़ के हिसाब से आप जो है बीज की मात्रा, अ, अपने खेतों में बुआई कर सकते हैं। इस बीज की अगर हम कीमत की बात करते हैं, Karishma A S ten green pea seeds, इसका बीज की एक किलो अगर आप बीज खरीदते हैं तो लगभग आपको 360 रुपया तीन सौ साठ रुपया प्रति केजी के हिसाब से आपको मार्केट में उपलब्ध है। अगर हम किसान भाई बात करते हैं कि इसका हमें जो है अगेती बुआई कब से शुरू कर देना चाहिए, तो इस मटर की अगेती बुआई किसान भाइयों आपको कर देना चाहिए लगभग, जैसे कि क्षेत्र ऊपर भी निर्भर होता है, मिट्टी ऊपर निर्भर होता है हमारा किस तरह का क्षेत्र है। अगर इसकी बुआई की बात की जाए तो 20 अक्टूबर से शुरू हो जाता है, लेकिन कहीं-कहीं किसी भी क्षेत्र में ऐसा देखने को मिलता है कि बारिश हो जाती है, तो ये सारी चीजें भी आपको ध्यान में रखना है। 20 अक्टूबर से लेटेस्ट अगर आप अगेती बुआई करना चाहते हैं तो 20 अक्टूबर से लेकर के लास्ट अक्टूबर, ज्यादा से ज्यादा आप 5 नवंबर तक इसकी बुआई कर दें। और इसके बाद अगर करते हैं तो क्या है कि बहुत ज्यादा मात्रा में मटर मार्केट में आ जाती हैं। अगर आप इससे पहले बुआई किए हैं तो आपके लिए काफी बढ़िया है, काफी बेस्ट है और आप अच्छे से अच्छे बेनिफिट कमाएंगे, अच्छे से अच्छे पैसा कमाएंगे, क्योंकि आपकी मटर जो है फलियां उस समय तैयार होंगी जिस समय मार्केट में फलियां नहीं रहेंगी। तो किसान भाइयों, आप जो है किस तारीख को बुआई किए हैं मटर की, हमें नीचे कमेंट जरूर करें। हमें उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। Thank किसान भाई वीडियो वॉच करने के लिए। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे क्लिक करें।